कलकता की आप लोगों की प्रगती देखकर बड़ा आनद आया और मैं जानती हूं कि इस शहर में अनेक लोग बड़े गहन साधक हैं उनको अभी मालूम नहीं है कि ऐसा समय आगया है जहां वो जिसे खोशते हैं उसे पाले आप लोगों को उनके तक पहुशना चाहिए और ऐसे लोगों की खोशती दर्दी चाहिए जो लोग सत्य को खोज रहें इसलिए आवश्यक है कि हम अपना विस्तार चारो परफ करें लेकिन उसी के साथ हमें अपनी भी शक्ती बढ़ा लें अपना भी जीवन परिवर्टी करना चाहिए अपने जीवन को भी एक अटूप योगी जैसे प्रज्वलिक करना चाहिए इसे लोग देख करके भैचानेंगे कि ये कोई विषेश वक्ती, इस वक्ती में कोई विषेश बात है इतना ही नहीं किल्टू जब आप अपने शक्ती का उप्योग करेंगे तो लोग यही समझेंगे कि ये लोग सिर्फ बाते नहीं करती हैं कि तु जो पुछ कहते हैं वो कर भी सकते। इस पर मैं यह कहूँगी कि ध्यानदारना करना बहुत जबूरी है. कलकत्ता में एक बड़ा व्यस्तत है और इस व्यस्तता में, इस व्यस्तता में मनुष्य जूच जा, उसको समय कम मिलता है. यह भी बात सत्य है, इसको यह जो समय हम अपने हाथ में जरी के तरह बाते हैं, यह समय जिर अपने थान के लिए और अपने अंदर के प्रगत्य के लिए, हमें अंदर के प्रगत्य के अपराप करनी है, हमें अगर अंदर से अपने को पूरी तरह से जान विना है, तो आवश्यक है कि हम खोड़ा समय इसके लिए आवश्य रोज जो लोग रोज धान आना करते हैं शाम के वक्त और सबेरे थोड़ी जैर उनमें और जो नहीं करते हैं उनमें बहुत अंतर आ जाता है विशेशकर जो लोग भाहियता बहुत कार्य कर रहे हैं तो जोग के लिए बहुत मैनत कर रहे हैं और इदर उदर जाते हैं लोगों से बातचीत करते हैं लेक्चर देते हैं समझाते हैं उनकी जो रूहानी शक्ती है जो दैवी शक्ती है वो धीरे धीरे कम होती जाते हैं इसल करने के लिए कोई विशेश कार्यक्रम नहीं होता है। सोने से पहले आप थोड़ी ज़्यान कर लें और सबेरे नहने के बाद थोड़ी ज़्यान कर लें। यही काफी है। लेकिन जब ज्यान होता है तो कैसे पहचाना जाएगा कि आपका ध्यान हीद हीदॅगा ध्यान करते ह 이상व existed optimist इस वक ये नही या नहीं यन नेती यन नेती इस तरह से अपने विचारों को जिन वाहस कर देना है करते करते दो श्वास देने से टह्रें श्वास देने से आप देखेंगे कि आप में जिर ही वाय है आप सामने दीव जला के पैर्क पानी में रखके बैटना जाहिए जिस वकत निरुचारिता आजाए और दोनों हाथ में चैते ने बैना शुरू हो तो आप पैर्क पोच करके और फिर रमीन पर ध्यान में बैच जाए जान में बैच करके और उसकी घहनता को आप जाने फिर विचाराना शुरू हो जाए तो उसे फिर कहना कि ये नहीं ये नहीं ये अक्षमा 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 शब्द मह जरूरी है उस शब्द से भी आपके विचार प्रगति हो सकती है क्योंकि जब तक शान्ती नहीं रही तो आपकी अंदूनीष प्रगति किस्त प्रतार हो सकती है जब के समझ लिजे भूजाल आरा हो जब किसी विच्षती प्रगति नहीं हो सकती है तो उस वक्षमा अनुष जब एक विचारों के भूजाल में फर्दा हुआ होता है तब उ आप कह सकते है इससे आपके अंदर शान्ती पहले प्रस्तापित हो दीरे दीरे आपको आश्चेरे होगा कि यह सब प्रयास करने की जरूरत पड़ेगी ने आप हटाक एककम ही निर्विचार हो जाएंगे और निर्विचार हो करके और आप हटाक इस चीज को प्राप्त कर जिसे हम कहते है निर्विचारिता तो ऐसे भी चलते चलते पास्ते में ही नहीं सहज में ही आप एक्तम निर्विचार हो जाएंगे किसी बड़ी सुन्दर सी पस्तू या तलात्म पस्तू को देखते ही आप एक्तम निर्विचार हो जाएंगे दिरे दिरे यादत बढ़ती और निर्विचारिता की अवधी जैसे जैसे बड़ेगी, ऐसे ऐसे आपकी अंदरुनी फ्रगती होती रहेगी। की आप एक दालान में अपने आजएं लेकिन और दालान में भी आपको जानना है और पहचानना है अपने को इसलिए आवश्चक है कि आप ज्जिहानदारन में घहन उत्रेले हैं. उसकी पहचान यह है कि जब आप जानदारन से उत्हेंगे तो आपका मन नë ही चाहimpivity है कि उत कि अपना चित खाएगी हैं जैसे खाना कि खना है या सोना है prescription कोई सिरी चीत, तो समना चाहिए कि ध्यान नहीं लगा, क्योंकि ध्यान से छूटना तरह सा कथिन काम है, इस तरह से धीरे धीरे आपकी अंदर प्रगुती होती होती रहेगी, और जब आप बाहिय में कारे करेंगे, तो आपको बड़ा अश्चरे होगा, कि आपकी शक्ति उल्टे बढ़ती जाती है, अब बहुत बार ऐसा भी देखा गया है, ऐसा देखा गया है कि लोग फॉरन उसी वक्त पार होने के बाद ही बुस्रों को जागुती देना चाहिए, और फिर उनमें कैचिस आ जाती है, असल में कैचिस होते नहीं है, जैसे कि किसी बारोमीटर म या किसी यंद्र में आप जान सकते हैं कि यहां धुए निकल गा है, यहां प्रकाश हो रहा है, उसी प्रकाश आप भी अपने अंदर सब को जान सकते हैं, इल्टो कर आप उससे कर गुरित हो या उसमें तक्रीफ हो जाए, तो बेहर नहीं तो बैसर है टी, आप उस दिन के अपनी प्रगती साथ में करें और एक तरह का निर्वाज सोभाव आजाना चाहिए, माने रिटाचमेंट आना चाहिए, पिर आपको पकर नहीं आजे, आप कितने भी लोगों पर हाथ चलाएं, कितनों के भी जागुरुती भी कुछ भी कारें, इतनी भी बिमारी अच्छी करे आपके अंदर उसका कोई असर में आजे, पर ये दशा आए बगर ही गर आप लोगों पर हाथ लगाने लगे तो बड़ी मुश्किल होता है, तुस्ती बात यह है कि आप लोग पार हो गएं और आपकी एक स्थिती आगे, आप बहुत उंची स्थिती में आगें, बड़ी बड़े जतन से, समाल करके, हो सके तो कुछ खिलाने-पिलाने की विवरस्ता करिये, इससे वो लोग आपको इतना बहेंकर न समझें, क्योंकि सादू-संत लोग को आप में डंदा ही लेके बैचते हैं, उस प्रकार नही होना चाहिए, होना चाहिए इस तरह से, कि वो अपन जम सकते हैं, और अधिकतर मैने देखा है कि एक गड़ आदमी ऐसे आजाते हैं in Sahaja Yoga, कि जो लोगो को बहुत ज्यादा बिस्ट्रिन सिखाएं, क्या ने खड़े हो, भाह ने खड़े हो, ऐसा ने करने का, आप ऐसा ने करने का, खास in Sahaja Yoga में दिस्ट्रिन कोई नही है क्योंक तो दीरे दीरे आप अपनी उपर हैसने लग जाते हैं। आप सोचे हैं कि इस तब बागलता मैं क्या इतना वड़ा यहां आनंद का सागर पड़ा था इसको छोड़के मैं कहां फचा हुआ। तो दीरे दीरे आपने जैसे अपनी प्रगति को प्राप्त किया ऐसी गो लोग भी अपने प्रगति को प्राप्त दीरे दीरे कर लें। लेकिन इसमे कोई डिसिप्लिन आत्मा का क्या होगा। जब प्रकाशी आगया तो आप जानते हैं कि प्रकाश में किस तरह से चलना चाहिए, किस तरह से रहना चाहिए, किस तरह से सबनना चाहिए और ये प्रकाश आपके व्यवार पर भी पड़ता है और दुसरों के व्यवार पड़ता है आधिक आप, आप अपने को जैसे देखते हैं, जैसे कोई प्रती बिंबसा होता है। आप देखते हैं मिझ में ये कराबी है, वो खराबी है, तो बेकाल शीजा इस फेक देना जीजिए। समंटि जेकर इस तारी में कहीं कर दाग लगा है और हमें दिखाई नहीं देता, तो हम पानेगे ही नहीं पर जैसे ही अमें दिखाई जेगा, हम चाहें कि साफ कर दाने इसी प्रकार ये जो देखना मात्र है, इसकी व्यवस्ता होनी चाहिए वहाजयोग में एक सिती जिसे हम कहते है साक्षी स्वरुपत्राप्त होता है. साक्षी स्वरुपत्त्व में यह बात है कि आप किसी चीज के और देखते मात्राइ, उसके बारे में सोचते नहीं. कोई भी आपके अंदर उसकी रियक्शन प्रतिक्रिया नहीं आने जाएं. जैसे कि अब हम आएं, यहां हमने देखा बड़ा सुन्दर सबसजावत है, बड़ी सजावत है. अब इसे देखते मात्र रह गए. तो जिसने इसे बनाया, जिसने इसे सजाया, उसने जो अपना फ्रेम और जो इसमें आनन डाला है, वो पूरा निराकार आनन, जो की साकार यहां हो गया, फिर से निराकार बन करके, और आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कोई गंदा आपके सर से बाह रही आनन, एक दम उसे दे ऑधिम है की जैसे एक प्रती क्रिया के उसे देखनामात, यह सबसे बड़ आनन डाएँ चेष्ठा है, इससे बड़के और कोई आनन डाएँ जो ने, कि आप धिम कोई प्रती लालसा नहीं हो, जैसे समझे़िए yanlış अजिया इक एहां कार्पन bछा है, रह बहुत अच्छा पि तो उसे आद ही तो आपकी परेशानी दूर हो जाएगी कि मेरा तो रही नहीं किसका होगा वो देखें अचा अपकर दूसरे का है उसको देखने पर भी आपको लगेगा कि कितने का होगा कितने का खरीद होगा इनके पास कहां से इतना पैसा आया यह हुआ वो हुआ ऐसी बाते बाते आसकते कि गर मैं लेना चाहूं तो कहां से लूगा तो विचारी आते रहें तो विचार पहार क जैसे बीच में आजाए तो इसका जो आनन था इसने बनाया उसका आनन तो आपको मिलाई इसले निर्विचारिता में आने पे जैसे कि कोई तरोवर एकदम शान्ख उसमें एक भी लहर नहो, कोई लहर नहो, कोई तरंग नहो ऐसे शान्ख अपना मन हो जाए और उस शान्ख मन जितना उसके चारो तरफ बना हुआ निसर्ग, सुंदर निसर्ग है, जो कुछ भी सुंदरता है, वो सारी उसमें पूरी की तरह जाग, पूरी की पूरी जाग, उसमें पूरी की पूरी प्रति बिंवित हो, और दिखाईगे, ऐसा ही आपका मन हो जाएगा। और जैसे यह आपका मन हो जाएगा, आप आश्चेन हो जाएगा, आपको लगेगा कि मैंने कभी यह देखा ही नहीं, हर वस्तु में इतना अनन्द है, मैंने कभी देखा ही नहीं, किसी मनुष्य में इतना अनन्द है, यह मैंने कभी देखा ही नहीं, और जाना ही नहीं, कलकत् आपके अंदर एक링 जागरी की हो गई और बहुत जोस्टे जागरी कि एकी जोग उन्ड हुघten 2 दूसरे कमरे में थे जो सब लब लबने। 4 ईयाज़ां कि jala क्या हुए? कुल है लिए भता नहीं। Inne जोर की लहने की लेह कि दॉस्क बनी। अब कुछ नहीं, एक बड़ा महनुभावी क्याना चाहिए, एक बड़ा अब फर्मात्मा को खोलने वाला साधर, मेरे चरनों में था और कोई बात नहीं थी, पर उसके जो कुछ भी ख्रिया हुई अंदर, जो कुछ भी उसके साथ घटित हुआ, वो इन सब को एकदम हल चल सी कि इतने चैतनी की लहरिया क्यो आई, जैसे कोई पूजा हो रही है, तो यह मानस पूजा ही थी हुए, तो वो लोग आपिस साथ उन्होंने देखा बड़े खुश हुए, सब को गलिस लगा लिया लिया, उस आदमी को जानते नहीं, उसका नाम जानते नहीं, वो कौन है, अजिए लिया, किसकुछ जानते, एकदम गले से लगा लिया लिया, तो बड़ आलजादित हो गए, इसमाने जैसे कि इतने ही गुलाब के फूलों के वर्शाइन पे हो गए, और मैं देख ती रहे, तो यह नहीं पूछा तुम क्या हो, कैसे आ गए, इस प्रकार आप किस्त अजिए की बात बताऊंगे आपको, नामदेव एक कभी थे और एक बड़े भारी सादर्ग, और कहना चाहिए कि आत्मसाक्षातकार में बहुत कुछे उठे हुए एक संथ थे, उन्होंने वो एक दर्गी थे और एक दूसरे संथ थे, उनका नाम था गोरा कुमार, जो कि कुमार साब इत्ती अपनी लेकर उसको पैर से रॉन रहे थे, क्यों कुछ तयार करना होगा, कोई सामान, उसकी मैनत हो रही थे, उसके सामने जाते ही, एक दम हठात करने खड़े होगे, और देखने लगे, तो गोरा कुमार ने का, क्या देख रहे हुए? कहले, माराथी में क الا देखने है, क्या तो गुओे ये, निर्गुन देखने आयाथा, छैस्तनने देखने घाय था वह तो वसरा निर्गुन साकार हो, सारा निर्गुन साकार हो. इस तरह की समझ और इस की सूग हूज एक संत कोही दूसरे संत के लिए होचा है. आज तक तो मुन रहता है, लेक यह निर्गुन है। इतनी उंची पद्वी उन्होंने गोरा कुमार को दी और वो पहली मर्तबा उनको मिले। इस प्रकार आपसी प्रेम जो है यह बड़ा सुक्ष्म, बड़ा दहन और बड़ा आनंददाई हो जाता है। कहीं कोई सहाजोगी मिला तो दिल बाग बाग बुजाता है बहाँ, यह तो सहाजोगी है। इसी प्रकार एक और सिचा है जहां की एक सहाजोगी थी और वो कहीं पर गई थी बहुत दूर, Sisi ली में और वो असल में रहने वाली थी, Sviddra Lanty और वहाँ दूसरी सहाजोगी नी गई थी एकितेली की। वहाँ बैठे-बैठे उनमें एक आकर्षन सा हो गया, तो दूसरी उठके आई, तो उसने कहा कि, क्या आप आत्मसाक्षातकारी है। एकदम से पूछा, कोई किसी पूछता ले, तो उसने कहा कि, हाँ, क्या आपको श्री माताजी ने आत्मसाक्षातकार गिया, कहले हाँ, और मुझे भी और दोनों खूब दले मिले, और खूब रोना हुआ अपस में, और कहले, देखो मैंने किसनी दूर से तुम पचाना, कह मैंने कैसे पहचाना, कहले, पता नहीं क्या, अंदर से ही एकदम लगा, कि तुम आत्मसाक्षातकारी हो, और तुम सहाजोगी नी हो, और मैं एकदम से तुमारे और देख रही थी, और तुम खुदी उटके चली आई, और इस तरह से, और फिर उनों को समझ्या थी, क्योंक और आनन की कोई चीज हैंगे, अब बहुत से लोगों में यह भी बात होती है, कि मेरा लड़का, मेरी बहर, मेरा बाई, मेरा अगर, यह जो ममत्व है, यह भी काटता है, इस ममत्व को बिल्कुल ही कम करके ना जहीं, जीरे जीरे इसको कम करना जहींगे, तो आपको अश्यर होगा कि इसके छूटे ही आप में बहुत ही ज़्यादा आनन्दा जाएंगे, यह भावना ही चूच जाएगे, कि मेरा कोई है, मेरे की भावना यह अपने को आत्म से दूल करता है, इस प्रकार मैं बताओ, जैसे कि मैं काऊंगे, यह मेरा हाथ, यह मेरे पैर, यह मेरा है, कर दो अज को आत्म हो, में को आत्म हो। और में का तो कुछ्छा अही नियू? रॉबंको अपना अलग खड़ा हू दूल करे का सबेकि अबता है, यह मेरा आत्मा करे को जब पोई का कि मेरा आत्मा है, तो आप प्रकार जैना एंगे, कि तो सहाजोगी ने तो है, आत्मा जैसे कि एक पेड के अंदर बहती हुई, उसकी उसके अंदर बहता हुआ रस हर जगे जाता है, हर जगे उस रस से प्लावित करता है. पत्यों को देगा, पेड को देगा, और उपर जाकर फिर उसकी जो शाखाएं उन्हे देगा, उसके बाद वो फूलों को भी और फ़नों को भी रष देकर वापस लोटाता है, सब को रष देता है, लेकिन किसी में चिपकता नहीं, जहाँ वो कहीं चिपक जाए, समझ जीजे उसको ऐसी चलो, यह फूल बहुत अच्छा है, और यह मेरा है, इसमें नहीं पर जाएगा। वही कर रहे गया, तो वो पेड़ तो मरी जाएगा और फूल भी मर जाएगा। यह प्रेम की हत्या है, और इसलिए मेरे पंद से एक रम छुत्ती लेनी चाहिए। जैसे यह चुती आपको मिलेगी, आप बड़ा आश्चे रिमें हो जाएगे, कि आप जो एक बिंदु मात्र थे, एक भून मात्र थे, वो सागर होगा। क्योंकि यह आपकी परीगी है, यह आपको बान देती है, यह आपकी मरियादाएं हैं, यह सारी चूट करके आप अमरियाद को जाते हैं। और इस ही आवटिता में जो आनन्द है क्योंकि फिर आप सम्दुरक साथ तम defehorn Tाहएं और दोलते हैं तक फिर आप तो यह फिक्रने के आगे क्या होगा आप जोगा आप यह तामे महत है इस वक्त्त्यों मज revenue है और वही वृ सबसे बड़ा है। इसी तरह मनुष्र वर्तमान में आ सकता है. मेरा छूतना बहुत जरूरी है, इस ममत्व को छोना बहुत जरूरी है. और जब ये ममत्व छूत जाता है, तब एक बड़ा आंदोलन आपके अंदर हो जाता है. और उस अंदोलन से ही आप अत्यंत शक्ति साली हो जाता है. और वही शक्ति कार्यान मीट होते है. और वही सामुहिता में एक बड़ा-बार कारे करने वाली है. और सारे संसार का उद्धार भी उसी शक्ति के द्वारा हो सकता है. ऐसे कितने भी birl में उनको अपसा tension बने कंगर एक नया इस नया दोर शुरू हो रहा है से नया दोर अज शुरू हो रहा है मैं कहो कलकते में भी ऑर्ष अंसे उरह है हर जगे सुरू हो गया है वो यह दोर है कि अभ हम एक बड़े ही आंदोलन ने ह है जहां हमें अपने प्रश्न नहीं रहे गए, अब हमारे लिए हमारे अपने प्रश्न नहीं रहे गए, पर सब के प्रश्न हमारे प्रश्न होगा, सारे संसार के प्रश्न हमारे होगा, और इसके लिए एक प्रगलवता चाहिए, एक मरभपन चाहिए, एक उचाई चाहिए, इस तो आप इसके लिए जिम्मदारी बहुत जादा है। यही नहीं कि आप थुद सहहाज योग से लाब उठाएं, उसका फाइदा उठाएं, उसमें रजें, उसमें मजा के अरहें, यह शिर्फ नहीं है। इसमें यह है कि आप जाएं और सब को यह आनन देना है। और यह तालिक करते वक्त आप लोगों ने किसी तरह से कमजोरी दिखाई या किसी तरह से जीलाई की, तो आप इसके लिए जिम्मदार हो जाएंगे। और यह बहुत गलत हो जाएंगे। इसलिए सहर जोग में पनपे हुए लोगों को चाहिए बुक्षकी तरह खड़े हो जाएंगे। और मुझे आशा है कि अगले साल तक बहुत बड़ा कारिश यहां कारिश मुझे सारे हिंदुस्तान में कारिश सबसे जादा आशा है। क्यों सो मैं बता नहीं सकती आज लेकिन एक दिन दरूब बताऊंगी कि इसलिए मैं इस कलकते को बहुत बड़ी भारी चीज समझती हूँ और यह जानती हूँ कि इसी कलकते में सारे हिंदुस्तान का मर्म फसा हुआ है। इसलिए जरूरी है कि आप लोग खड़े हो जाएं। और इस कलकते की जो पार्शो की नहीं से समझते हुए आप आगे हो बढ़ें और अपनी प्रगति करें। और उरों की प्रगति करें। और एक अपने व्यक्तित्र को विशाल बनाए। जब भी आपके अंदर विचारा कि मेरा बेटा ऐसा है, मेरी बीटी एसा है, मेरा गर ऐसा है। कोई भी मेरा विचारा उसको करा तुम दूर रहा। अब मेरे व्यक्तित्र में बैटती है। मेरा व्यक्तित्र बहुत बढ़ा है। और इस वेक्सितों में ये सब चीजे बैठती ने, इसको हो, इसको हो, इसको हो, और तब ही आपको विशाल हो जाएंगे, और ऐसे विशाल लोगों की इस नए आंदोलन में दवरत है, और इसकी तैयारियां पूरी होनी चाहिए, आशा है, ये साल आप सब को बड़ा मुबार समझा करके, कभी-कभी आफ्रमक होते हैं, कभी-कभी गलत बाते ही कहते हैं, एक तो यहाँ हर एक आदमी दिखित है, ये बड़ा प्रश्न है, इसी ने कजी जाल में फटे है, रश्या में सबसे अच्छी बात ये थी, कि ना उनको दर्म, ना उनको कोई बूरू, ना उनको कोई दिखिए, नहीं कुछ नहीं, सब एक गल जिसको कहते है कि थी, क्लीन प्लेट होती है, उस तरह के लोग थे, बहुत आसाल था सब को पार करा है, यहाँ तो यह कि मैं इधर्म का हूँ, उस दर्म का हूँ, मैं इस गुरू का हूँ, उस गुरू का हूँ, आप अस तो न जाँ देना नहीं, उसके लिए तो आउतरन वगर आए अपनी मंदिरों में जाके दर्शन करें, गुरू का में बोध, बोध तर्व, लोहों में जागृती कर, जब तक वो कोई ज्यान ही नहीं नहीं देते तो वो गुरू का मतलब है ज्यान देने वाले, जो ज्यान नहीं देते हैं,समें उन्जे दर्शन मज़ें दिखित करद गया, जहां तो सभी दिखित लोगहें और कोई ज्यान नहीं दिया, ज्यान माने आपके नसों में आप जाने, ये बत तक नहीं दिया तब-tar тल झाजित पर गष्जान भी एक तरह से अपनी को नष्ट करणाब आप ल हमारे अंदर जो कुछ भी प्रटिया है वो हमारी अपनी है, वैयक्ति भी है, वेष्टी में भी, समष्टी में भी है, सामुहिक में भी सब कुछ कुछ कमिया है, उन सब कमिया कुछ देखना चाहिए. बड़ा अश्चरी मुझे हो कि सहाज ओग में आने के बाद बढ़ कोई ईसाई होगा तो ईसाई दर्म के सब बताएगा क्या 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 गलबला है इसाई दर्म बहुत हचेगा, अरे भाय इस इसाई दर्म में तो हमने यह किया, हमने इतने दंदे किया, कुछ फायदा नहीं इ मुसल्मानों ने क्या क्या तमाशे करे हुए है, और कितनी आफ्ते करी है, इसका कोई फाइदा नहीं, हज पे गए, ये किया, वो किया, सब कमर्शलाइद है, फिर आप किसी हिंगु से पूचे तो वो भी यही बताएगा, कि अरे मंदिरों में गए, कहीं हिमाले में गए, कहा अब आप लोगों को जो धर्म बनाना है, वो असलियत का धर्म है, उसमें नकलियत बिलकुल नहीं होनी चाहिए, कोई ने मनुष्य ने धर्म बना लिया, तो गलत होना ही हुआ, क्योंकि मनुष्य को अभी परमात्मा का तंबंदी नहीं हुआ, तो उन्हों ने इन अच्छे जब ले धर्मों कोई गलत रस्ते पर दालें, लेकिन आप लोगों को जो जो धर्म बनाना है, जो विश्व धर्म बनाना है, उस धर्म में किसी भी तरह की ऐसी बनुष्य की जो गल्कियां उने आ दे ज़े, क्योंकि ये दैवी है और आप लोग ने आत्मसाक्षा प्राप् जब देखेगा कि हमने इसमें जो पाया है ये सत्य पाया और फिर अज़ बड़ी कमाल ये हो जाएगी कि आप जालेगी कि जिस धर्म को हम जहते थे जिस धर्म के उस धर्म का सत्त तव नहीं पाया और उसमें नहीं पाया वो मनुष्का बनाया था और ये जो है अमारे अंदर जागूत हो गया ये धर्म क्योंकि एक बात है आप किसी भी धर्म का पालन करें आप कोई साभी पाप कर सकते हैं कोई बंदन में आप किसी का दुमादर कर सकते हैं चोरी कर सकते हैं किसी का सत्यानाज कर सकते हैं, किसी का घर लूट सकते हैं, चाहे जोग, चाहे पापकरम आप कर सकते हैं, लेकिन सहाज योग में आने के बाद आप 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 कर सकते हैं, किसी का बुना आप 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 कर सकते हैं, किसी का बुना आप कर सकते हैं, मतलब धर्म हमारे अंदर जागृत होना जब तक हमारे अंदर जागृत होना जब तक इन्होंने जो गहा हुआ है वह निजो हमारे उसी जैसे ISumassi कुछ किया तक हमारे अंदर नही आंगा इसी प्रकार हरे बड़े महानुभावनों है ऐसी बड़ी बाते कहीं है। लेकिन वो सब होता है नहीं उसे उल्टे ही बात हो रही। इसका मतलब यह है कोई नो कोई गलत रस्ता पकल गए। लेकिन किसी को कुछ कहने की बात नहीं। सारे समझते हुए। उसको जानते हुए। दिरे दिरे क्योंकि ये लिए रटारे से रटाश मे आ रहे। विआ उन Senior कोई गशिप उन supported ऑने भात कहने से पास, फिछ दर्म धारा यही पिसा के लिकार सी घ honor में को उरो टेदु है। जब तक वो धारना नहीं भोती इसे ठान कर्म होते है। पर इक बेफार से आपणी स्क्रें को दुनिज़ता है। बेफार कोई अर्थ लेखने। और इसलिए बहुत से लोग कहते हैं कि धर्म वर्म सब पातन है, बगवान सब जूट है, सुबाद नहीं, सब सत्य है, लेकि सत्य के मार्ग पे चलने वालों को ही वो मिल सकता है, और जो जिस जगह से भी आजाया है, उन सब को स्विकार रेकरना चाहिए, क्योंकि इने से जो जोट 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 जो विश्वात इसना जबरदस होता है, वो किसी परवारी करते है। उनको जो चीक लगता हूं कहते हैं, यही चीक बातर यही मैंतर होगा। लेकिन जब हम बढ़े हो जाते हैं तब जरूर ज़रूर दिमाग में और चीजे भरी रहती है, वो निकलना मुश्किल होता है, और से संस्कार बहुत सारे हैं। तो सिर्फ यह बात समझेनी चाहिए, कि हमें एक बहुत सूझ भूज के साथ, समझदारी के साथ, एक प्रगलवता के साथ, इसको मैचुरिटी होनी चाहिए, इसे बड़पन लेकर जाए, सबके साथ व्यवाद, बड़पन लेकर जाए, यह नहीं होना चाहिए, कि हम यह ऐसे सोचें, कि हम इने ठीक करना हैं। लेकिन एक बड़पन की नाथ, एक पिता माता की दिष्टी से समझें। आपको सबसे बात्युक्त जरनी चाहिए, और प्यार बिखाना चाहिए, सबसे बड़ी चीज यह यह प्यारी की शक्ति है, और इसी को प्राप्त करता है। अज तक आदि शक्ति की शुजा हुई ही नहीं, पादि शक्ति के सिवाए यह कारे हो नहीं का, यह कारे सिर्फ आदि शक्ति ही कर सकती है, कारण सारे चक्रों में उनका प्रफुत्व है। और वही है कि जो हर तरह के चक्रों के आपसी संबंद को समागती है, जैसे पर्मुटेशन संबंद को समागती है। उसको वह समागती है। और इतना ही नहीं वह हर सुक्ष्म से सुक्ष्म बातों को जाना है। जैसे कि आपको इसे भी आवत्रण को देखे, बहुत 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 पूल है। और अपने हर एक हर एक प्रकति पर या कहना चाहिए, कि हमारे जो उप्थान हुआ है, हमाजु जो इवीलुशन हुआ उसके हर एक सीडी पर मालस्टोन बने खरे हुँ झाले हुए। लेकिन सब का एक प्रकार का कायी। जैसे देवी का कार्य था जुष्टों का संवार्त करना और जो भक्ते उनको बचा लोग हो गए था इसलिए Shri Rama ने लीला रचाए कि Shri Krishna ने लीला रचाए कि ये लीला है ये सब लीला है इसमे इतनी गंभीता कि कोई बाती नहीं ये लीला है ये सब लीला इसलिए लीला धर संसार में आये उन्होंने उन पर जो थी Shri Rama ने जो नीव दाली थी उस पर उन्होंने ये बड़ी सुंदर से एक रचना की कि माधूरिय को लेकर मनुष्रे मधूर्ता उनकी मधूर्ता से उन्होंने सब को जिता था और दूसरा ये कि वो उनको तेड़ी खीर थी उसको निकाल नहीं सकते तो कहते थे कि मुझी तेड़ी करनी चाहिए इस प्रकार उन्होंने थोड़ा सा चौर्यक कर्म किया ऐसे कहना चाहिए या ऐसा कर्म किया कि जिससे हमारी जो ब्रहांतियां कुछा विशेश करके कोई सी भी बात किजिये नहीं कि गोल गुमा सरके और ये कृष्नकारी सारा ऐसा ही माना जाता है कृष्नका कारियर जरा सा गोल गुमा करके थोड़ी सी मिठास दाल करके और वो किस तरह से अपनी चीज को कह जेए एक भड़ा ही सिंदर सा उनका अव्तवरंद्रा उसके बाद में और भी महविःजी और बुन्थ वग्रा बड़ा इनका भी बड़ा ज़न बड़ा गंभी आँवत्वरा और बड़े गंभीर टा से इन्होंने आत्मदर्शन की बाति और सम्मयक-दशन की बात करी जो false young we üç में सम्मयक GYन की बात करते में वही सम्मयक Gyan की बात उनोंने करी जो फ जिसोग बरे गंभीत की पिता हम उन्हें जशायाँ अध़न हो गए और सरवसागर लोग इसागर नहीं आए लोगों ही करना हुआ. ऐसे को भूद्ध निक दे निशा है को नियुद्ध नियुद्थ नियुन विक्रिए तरह रिस इसको कृिष्ट बना गे. और वो कृष्ट बना करके, जो करना था वो न करके, उन्होंने तो सबने मननी करने को कहा था, लेकिन इनोंने बश्टूर बनानी शुरू करे, इस तरह से ही चीजे सब बननती है. अब मानव जाती में जब तक आत्मसाक्षापकार नहीं होता, तब तक उसका ज़ारा जेर तक सीधा चलना नहीं होता, इसा मस्य के बाद भी नास्टिक्स लोग आए, जिन्होंने जो आपी जैसे समनने चाहिए, उन्होंने प्राप्त किया था, लेकिन उसके बाद जो लोग वो सब सर्वसादरन लोगा है, तो उन्होंने फिर ये पॉल किये जो कुछ भी धर्म की रशना करी उसके बज़े से सारी गर्भणिया होती गई इस प्रकार हर एक धर में इस तरह से गर्भणिया होती गई और उसलिए आप देखते हैं के धर्म जो है बड़ा कथिन और बह तक कि आजकर के आदू निकाल के बहुत से लोगों न भी कुंदलीनी के बारे में गलत चलत दिया अब प्रशनी ये था कि मनुष्य को इस तरह से ये बताय जाए कि परमात्मा है और सत्य है वो आत्मा स्वरूप है इसलिए फिर आजिशक्ति का उतरन जरूरी इसलिए पिर वो सारे चक्रों को जानती है और वो आनव जाती में आकर मानव जाती जैसे ही बंतरके उसको मानव भी आवत्वरन ले लागों इससे वो संजे कि इनके अंदर क्या-क्या दोश है और फिर वो दोष निकालने के लिए क्या तनाचे जै कुंदलीनी का जागरन इन दोशों के जिस से मनुष इसको फ्राप्त कर ले पहले, पहले इसको थोड़े से, थोड़े से, थोड़े प्रकाश में देखे, देखे देखे, स्वयम ही समझ जाए, फिर उसको अपने ही और दिष्टी करके देखकर के उसको ये शक्ति आ जाए कि वोसे ठीक है. ये कार ये ऐसा था कि इसमें सभी देवताओं का, सभी अवतरनों का, और सभी महानफुषों का, सभी आना जरूरी था, उसी शरीर में जहारना करके, और इस संसार में अवतरन आना जरूरी और इसलिए अवतरन हुआ है, इस सारे संसार का उत्थान होना है. इस परमात्मा ने वो कभी नहीं चाहेंगे कि ये संसार मुनुष्य के हाथों बरबाद है। और इसलिए ये कारी अच्यन्त विशाल है। इसमें ये नहीं कि हम कहें कि अच्छा चलो सुदर्शन चक्रने की सप्ती गर्दने काट जिते हो। ये नहीं हो सकता कि आप क्रॉस पे चल गाएं। ये नहीं हो सकता कि हम मनन पे बाते करके चले जाएं। इस पर मनुष्य को घड़ना होगा, बनाना होगा। काभी महनद का काम है। और ये सिर्फ मा ही कर सकते। मा की ही शक्ती है जो इससे कर सकते। और उसमें वो गर प्यार और वो गर सहन शीलता और वो सुझ-भूझ नहो तो वो कर ही भी सकते। इसलिए इस अवतरन की बड़ी महता है। और आज ऐसा कुछ मुका आया कि पूर्निमा का दिन है। और इसलिए बहतर है कि आप आच आदिशक्तिता ही वरन करें। और इसको पाने पर फिर और कुछ कहने की तो बाती नहीं है। इस सब कुछ हो ही जाता है। क्योंकि आप जानते हैं कि आदिशक्तिती जो महामाया स्वरुपिनी तकृती है। उसमें एक बड़ा-बारी कारण है। कि अगर वो महामाया नहीं तो आप उसको कभी जानी नहीं सके। वास्तविक में ऐसा है कि जब तक महामाया स्वरुप है तभी तक आप मेरे नजदिक आ सकते। नहीं तो आने सके। आप उससे भाग कर देना है। आप सोचेंगे कि ये तो शक्ति इसके पाँ कैसे जाए। इनके पैर कैसे छोया। इनसे पाँ कैसे करें। तो ये महामाया स्वरुप लेने से ही ये चीज बहुत सौम्य हो गई। और इस सौम्यता के कारण ही आज हम लोग सब एक हो गए है। और ये भी बहुत जरूरी था। इस महामाया स्वरुप में हम रहें। और आप लोग से प्राप्त करते रहें। और खो न जाए। क्योंकि जिन्हों ने प्राप्त किया वो समुद्र में खो गए। जैसे कि कभी ने का, जब मस्त हुए फिर क्या बोले। जब में तो खोने की बात नहीं, आप जब जागूरत रहना है, मैं आपको खोने ही नहीं दूँनीं। इस आनन्द में पूरी गोरा के कोई नहीं खो सकता, आनन्द को बाटे बगए आपको चैनी नहीं आने दूँनीं। इस तरह की शीज होगी, तभी आप लोग संझेंगे कि आपको क्या कार्य करना है। तो आपका भी कार्य सादु संतों से एक करे से अधिक है। कि सादु संतों ने किसी को realization नहीं जाती। हाँ, उनको प्रेश की उनको संझाया। आपका कार्य है कि आप सब को realization दे। और उनको आत्मसाक्षाटकारी और सारे संसारता का ऐस थारे से आप उत्थानट आप करे मने बहुत भकूनगी और जिव्यकारी है। इस कार ενोने इसबीक betray के लिए अधिशक्ति का आना जरूरी था. और उस आदिशक्ति के आगमन से ही ये कारी श्रू हो गया है और बहुत अच्छे से हो रहा है आशा है आप लोग इसे समझने कोशिस करेंगे और बहुत से आप फोटो ऐसे ऐसे फोटो आ रहा है है आपको मेज़ेंगे मेरे पूरे सहस्त्राग का भी पूरा कमल उसका फोटो आ गया है वो भी आप लोगों पास आ जाएंगों से देखेंगे पर ये जो दुस्रे लोगा इनको दिखाना नहीं चाहिए क्योंकि उसको विश्वासरी होगा उसमें भी निकमेक निकाले है आप लोग जरूरी से देखिए और समझेए ये भी कारे जो हो रहा है ये भी ये परमचैतन्या फुरी तरह से नजाने इतने तरह के फोटो बनाएंगे और एक साधा रल्य कैमेरा जिसमे के कोई विशेश शक्ती नहीं है उस से ये इस तरह के फोटो लया जाहि रहे है और इसना प्रकाश मेरे सर में दिखाई है तो वह किसी को दिखाई क्यो नहीं दिखाई जानी तिर्फ सो कैमेरा में जियो आता यह भी समयने की बात है। आप लोगों के लिए तो मैं महामाया ही हूँ पर कामेरा के लिए शहयद है। वो लोग मुझे पैचादते हैं, कामेरा के अंदर की जो अनुरेनु है वो मुझे जानते हैं, वो बराबर चीज को पकरे हुए। आपको यह कहना है कि आपको परमात्माने सवतनत्रता दी है। इस जडवस्तों को सवतनत्रता नहीं, वो तो परमात्मा के ही आग्या से चलती है। और पश्यों को भी नहीं है। वो भी उनी के आग्या में रहते हैं, वेकिन आपको सवतनत्रता दी है। उस सवतंतरता में किसी भी तरह की बादा ना है, इसलिए महामाया स्वरूप इसे आपको कोई प्रॉब्लम नहों, आपकी सवतंतरता में यह नह लगे के यह कौन होती है, यह कौन है, तो आप ही जैसे हम है, बिल्कुल हर तरह से, और पूरी तरह से आप दिखेगा कि हमें को को ऐसी लिशेज बात आप नहीं पाइएगा, तरह साधर है आप ही लोगों नहीं से हमारा सारा व्यवहार है, और आज कि दिन बड़ा अच्छा है कि आज आदि शक्ति का ही अमने पाचारन किया है, और आशा है,